Back to the Maths Warriors. आप लोगों का एक बहुत बड़ा डाउट आ रहा है कि सर सर्टिफिकेट का प्रारूप कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, कौन सी चीज़ें है। तो पहली बात तो आप लोग Telegram जरूर ज्वाइन कर लें, जहां पर सारी अपडेट्स आपको मिल जाएंगी। सारे सर्टिफिकेट मैं प्रोवाइड करा दूं किस तरीके से कौन बनवाने। बाद बाकी आप लोग यहां पर भी देख सकते हैं क्या कुछ होना अभी बाकी है, कौन कौन से सर्टिफिकेट। अगर आप सरकारी टीचर हैं तो सुन लीजिए बहुत अच्छे से, देखिएगा सरकारी टीचर नहीं, ये सॉरी ये बीएड स्पेशल का है प्रारूप। पहले ये देख लीजिए, बीएड स्पेशल वाले अपना देख लें। बीएड स्पेशल वालों को ये पाठ्यक्रम हेतु शपथ पत्र का प्रारूप लगेगा। ये अभी बनवाने की कोई जरूरत नहीं, जब आपका लिस्ट में नाम आ जाएगा उसके बाद उसी एडमिट कार्ड के साथ ये आपको बनवाना पड़ेगा शपथ पत्र, ठीक है। ये इस तरीके से, ठीक, ये आपका बनेगा। मैं घोषणा करता हूं ये सारी चीजें ये आपको बनवाना पड़ेगा। किस पर बनवाना पड़ेगा? दस रुपए के स्टाम्प पर, नॉन जुडिशरी, ठीक। ये एक आपको बनवाना, इसका फॉर्मेट मैं आपको भेज दूंगा Telegram में, ठीक। पहली चीज। दूसरी, अगर आप प्रतिरक्षा कर्मचारी या उनके पुत्र हैं तो प्रमाण पत्र इस तरीके का लगेगा। स्वतंत्रता सेनानी के अगर आप पुत्र हैं तो ये लगेगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश आर्थिक रूप से कमजोर अगर ईडब्ल्यूएस का है तो ये ऐसा फॉर्मेट। तो ये सारी चीजें आपको उन्होंने दिखा दी हैं। इसके बाद अगर हम दूसरी बात करें, Normal B.Ed के दो लगेंगे अगर आप सरकारी टीचर हैं तो, अगर आप नहीं हैं तो फिर एक लगेगा। समझते हैं क्या कुछ है लगेगा। देखिएगा Normal B.Ed वाले भी ध्यान दें, यहाँ पर उनका भी एक शपथ पत्र लगेगा। किस पर? दस रुपए के जुडिशरी, नॉन जुडिशरी, ठीक है। वो इसी के लिए लगते हैं, जो आप डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं वो सारे आपके सही हैं। ये देखिए सारा कुछ लिखा हुआ है, एनसीटी से फेस टू फेस सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर। जो आपने स्नातक किया, परास्नातक किया, जो भी किया है वो सारा कुछ यहाँ पर दिया गया। दूसरा, बीएड कार्यक्रम हेतु अध्यापन अनुभव प्रमाण पत्र ये सरकारी टीचरों का लगेगा जो प्राइमरी में टीचर है। सुन लो बहुत अच्छे, लागू होने पर अध्यापन अनुभव प्रमाण पत्र के निम्न प्रारूप के संस्था के लेटर हेड पर प्रस्तुत किया जाए। ये सब कुछ आपको लिखवाना पड़ेगा कि आप फला विद्यालय में पुत्र हैं, ये सारी चीजें आपको लिखना पड़ेगा। ये प्रारूप आपको ये हमारे ऑफिशियल Telegram चैनल पर मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। यहाँ पर आपके हेड की मोहर साइन होगी, हस्ताक्षर व नाम, ये सब कुछ आपको करवाना पड़ेगा। इस तरीके का पूरा फॉर्मेट होगा। दूसरी चीज, अगर आप कर्मचारी पुत्र हैं तो इस तरीके का लगेगा, प्रतिरक्षा ईडब्ल्यूएस वालों का ऐसा लगेगा, बाद बाकी सेम है। तो इस तरीके से चीजें, ये Certificates इंपॉर्टेंट है और ये आप तभी बनवाएं। आप ये जो लोग सरकारी टीचर वाले सोच रहे हैं अभी से बनवा के रख लें, अभी से बनवाने की कोई जरूरत नहीं। बीएसए वगैरह तभी साइन करते हैं जब आपका लिस्ट में नाम आ जाएगा, वो आप दिखाएंगे कि भैया हमारा यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है, मुझे इसलिए ये जरूरी है। ऐसे थोड़ी ना है कि जहां मन है मजाक करके साइन करवा लो, मोहर लगवा लो, है ना। पहले आप प्रूफ तो दिखाओ कि आपका हुआ है। अभी आप कैसे कह सकते हो, रैंक के हिसाब से थोड़ी कह सकते हो। आप उनको ज्वाइनिंग लेटर दिखाओ भाई, Counselling लेटर जिसको कहते हैं, Counselling लेटर दिखाओगे तुरंत वो साइन कर देंगे। ये सिस्टम है, तो ध्यान रखें। प्रारूप आपको आप हमारे Telegram पर मिल जाएगा।